नम्मो नम्मा बच्चों आज आपलो मुहा कव कालिदास का जीवन पर छे उनकी रचनाए एवां भाशा शैलियाद के विशय में पढ़ेंगे महा कव कालिदास एक संचिप्त पच्चय महा कव कालिदास के जीवन व्रत्य के विशय में कोई भी प्रामाडिक सामग्री प्राप्त में होती है अपने जीवन के विशय में कोई भी सामग्री नहीं दिया अतह अंतह साक्ष का अभाव है परवर्ति काव्यों मुहा काव्यों या नाटकों में भी कहीं भी कालिदास के विशय में उनके जीवन के विशय में कोई भी उलेख नहीं में अता बाई साक्ष का भी प्राय अभाव है केवल कुछ की वदंतियां प्रचलित हैं जिनके आधार पर महा कल काईदास के जीवन पर कुछ प्रखाश पढ़ता है ये डाला जा सकता हैं इनके जन्म स्थान के विशय में भी पर्यात्र मत्वेद हैं कश्मीर के विद्वान इन्हें कश्मीरी सिद्ध करते हैं बंगाल के विद्वान इन्हें बंगाली बताते हैं और उज्जैन के विद्वान इन्हें उज्जैनी का निवासी मांते हैं मेग दूत में महाकव काईदाजी ने उज्जैनी के प्रति विशेश आग्र है और आधर भाव पुदर्शित किया है इससे ये ज्यात होता है कि वे उज्जैनी के निवाशी थे या अधी समय तक उज्जैनी में रहे थे मेग दूत में उज्जैनी नगरी के सौंदर, शिप्रा नदी और महाकाल के मंदिर का विशेश वर्णन राप्त होता है विद्वानों का कहना है कि ये राजा विक्रमा दित के नौ रतनों में में से एक थे इनके विशे में यह मत है यह भी है कि उज्जैनी के राजा भोज के सभासद थे एक कथा के अंसार उनका संबंध श्री लंका के राजा कुमारदास पांसो येश्वी से बताया जाता है इनके विशे में अनेक किवदंतियां प्रचलित हैं किन्तों जो किवदंती अधिक चल पड़ी है ये अधिक प्रचलित हो गई है उसके अंसार ये बड़े ही मूर्क थे ऐसा कहा जाता है एक बार किसी राजा की कन्या ने जिसका नाम विद्धोत्मा था उसने प्रतिग्या की थी जो विद्ध्वान शास्त्रार्थ हुए उसे हरा देगा उसी से वो अपना विवा करेंगे कहते है कि उसने अनेको वो द्वट विद्ध्वानों को हराया जिससे पंडित समाज को अपमानित होना पड़ा आता उन्होंने एक ऐसा मूर के खोज निकाला जो उसी डाल को काट रहा था जिस पर वो बैठा था उन्होंने उसे ले जाकर राजकुमारी के समक्ष प्रस्थुत किया और कहा कि आज पंडित महाशय का मौन व्रत है अथा आज ये मौन रहेंगे अता ये संकेत द्वारा ही शास्त्रार्थ करेंगे विद्धोत्मा ने इसे स्विकार कर लिया शास्त्रार्थ शुरूप हो गया राजकुमारी ने एक उंगली उठाई एक उंगली दिखाई उसके जवाब में मौख ने दो ओले डिखा ये फिर राजकुमारी ने पांच ओलेया दिखाई तो उस मौख ने उत्तर में मुठ्थी दिखाई उनके प्रिश्ण अप्तर का जो भी अर्थ रहा हो किन्त राज कुमारे ने अपने पराजे स्विकार कर ली और उस मूर्ख पंडित से उसका विवा हो गया ऐसा कहा जाता है कि विवा के बाद एक दिन मूर्ख काल इदास अशुद शब्दों का उचारण कर गये जिससे उनकी धर्व पत्ती विद्धोत्मा ने मूर्ख कह करके उनका बड़ा अपमान किया इस अपमान से पीडित हो कर वे घर से बाहर निकल गया और अपना प्राण त्यागने के लिए सरस्वती कुंड में पूद पड़े किन्तु इनकी मृत्व नहीं हुए उन्होंने काल देवी की उपासना की और सरस्वती जी ने उनको वर्दान दिया जिसके फल शरूप जिसके फल सरूप का इदाश इतने प्रकांड विद्वान हुए कहते हैं कि विद्वान हो जाने के बाद वे जब घर लोटे तो अपनी पत्नी से कहा अना वृत्त कपाटम द्वारम देगे पत्ती ने उनकी आवाज पहचान कर उप्तर दिया अंदर से अस्ति कश्चिद वाग विशेशः अस्ति कश्चिद वाग विशेशः कुछ वाणी में विशेशता आ गई है कहा जाता है कि काल जास ने इन में से तीनों शब्दों को लेकर तीर काव ग्रंथ रचे अस्ति से कुमा संभव की रचना की जिसका प्रारम अस्ति अस्ति उत्त्रत्स्याम दिशी देवात्मा हिमालियो नाम नागादी राजा आधिश लोग से उत्ता है कश्चित से मेग दूत का निरमालकिया का मेग दूत की रचना की कश्चित कान्ता विरह गुरुना स्वाधिकार आत्त प्रमत्त और वाग शब्द से रघुवश रचना की वागाथिविव संप्रक्तव वागाथ प्रतिपत्य इस प्रकार अस्ति कश्चिव वाग विशेशन इन तीनों शब्दों से उनों ने तीन रचनाई काल इदास के ग्रंथों से ज्यात होता है कि वो जन्म से ब्रह्मन थे और शिव भक्त थे किन्त अन्य देवताओं का भी आदर विकरते थे मेग दूत और रगवंश इस बात के पढ़िचायक है कि उन्होंने भात्वस का विश्त्रत अथा बहुत अधिक ब्रमण किया था यह कारण है कि उनका भागोलिक वर्णन बड़ा ही सुंदर और स्वाभाविक बन पड़ा है उन्हें राजसी जीवन और राजपरिवारों का पून ग्यान था उन्होंने दर्दता आधिका वर्णन नहीं किया जिससे होता है कि उनका जीवन बड़ा सुख में और शांत था उन्होंने गीता रामयड महाभारत वेद पुरान धर्म शास्त्र दर्शन ज्योतिस आयरवेद संगीत व्याकरण चंद शास्त्र और काव शास्त्राजिका गंबीर अध्यन गया था ऐसा उनके ग्रंतों से ग्यात होत है महाकव काईदास की रचना है महाकव काईदास की साथ रचनाएं प्रसिद्ध है तीन नाटक है माल विकाग्न मित्रम जो पांच अंगों का नाटक है इसमें विदिशा के राजा अगनिमित्र तथा मालव देश की राजकुमारी मालविका का प्रेम और उनके विवाकवर्ण जो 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 दूसरा नाटक है विक्रमों वर्शिय यह भी पांच अंगों का नाटक है इसमें राजा पूरुरुवा पूरुरुवा तथा उर्वशी की प्रेम कथा और उनके विवा का वड़न है तीसरा अंतिम नाटक प्रसिद्ध नाटक अभिज्ञान शाकुंतला जिसमें आठ अंकों में दुश्य शाकुंतला के विवा की कथा का वर्णन है फिर काव ग्रंत काव ग्रंतों के अंतरगत सबसे पहला काव है रगवंश कुमा सम्भू कुमा सम्भू यह 17 सर्गों का महा काव है जिसमें शिव पार्वती जी के विवा कुमार स्वामी कार्थी के का जन्म तथा कुमार द्वारा तारका सुर्व के वत की कथा वर्णने पहले है इन्तों यह अधुरा ही उपलब्द होता है दूसरा प्रसिद्ध महा कावे रगवंश है यह 19 सर्गों का महा कावे है इसमें भगवान रामचंद जी के पूर्वज रगु के जन्म से लेकर उसके बाद के सभी राजाओं का कवर्णन किया गया है गीति काव या खंड काव गीति काव या खंड काव के अंतरगत रितु संगार काई जाजी की यह प्रथम का विक्रती है इसमें छे रितुओं का मनोरम चित्रन मनोरम वर्णन किया गया है दूसरा है मेग दूत्र यहां एक खंड काव है इसमें एक वियोगी यक्ष का अपनी विरहनी पत्नी के पास बादल द्वारा संदेश भेजने का था बादल को दूत बना कर भेजने का बड़ा ही विशद मारमिक और सुंदर वर्णन किया गया है महा कव काई जास का समय है महा कव काई जास के समय के विशय में किसी भी प्रकार की प्रमारिक सामगरी नहीं मिलते हैं काली दास जीने स्वयम या उनके समकालीन किसी भी लेखक ने उनके विशय में कुछ भी नहीं लिखा है उनके समय के विशय में जो मतपरसूत थैं वह अन्मान पर ही आतारिक हैं काई दास के समय के विशय में किवड़ एक तथ्य अकार्ट रूप से माना जाता रहा है कि महा कव काई जुब हैं विक्रम आदित्य के नौ रतनों में से कित्ठ हैं विक्रमात इत्त का समय विभिन विद्वानों ने विभिन कालों में मिरधायत कर कालिदास का इस्थित काल छटे शताब्दी इस्वी से लेकर प्रथंग शताब्दी इस्वी पूर तक दोलायमान कर रखा है उनके इस्थित काल के विशे में नेम्न मत्व प्रस्तोत किये गए हैं पहला चतुर्थ प इसना पूर्व का मत्द। तीसरा है सर्ष्ठ शताब्दी इस्वी का मत्द। चौथा है प्रथम शताब्दी इसना पूर्व का मत्द। भारत में यह बात लोग प्रसिद्ध है कि महाराज विक्रमादित उजयनी के राजा थे। उन्होंने शकों को परास्त कर अपनी विजय के उपलक्ष में 57 इसापूर में विक्रमी सम्वत का प्रवर्दन किया। सोम देवक्रत कथा सरित सागर में उजयनी के राजा विक्रमादित का उलेखा है। यह ग्रंत गुड़ाद्ड क्रत व्रहत कथा पर आधारित है। गुड़ाद्ड का समय लगबख 78 इस्वी माना जाता है। कथा सरित सागर का व्रटांत एतिहासिक और प्रामाणिक माना जा सकता है। क्योंकि इसके मूल लेकर गुड़ाद्ड विक्रमादित के समय के अत्तिक समीप थे। कथा सरी सागर में विक्रमादित के राज्य अपशेक का वढ़न है सूपितद विक्रमो अधित्यो राज्यमासाद्य पैत्रिकम नभो भास्वानी निवारेभे राज्य प्रतिपितुम कर्मात विक्रमादित संस्कत भाषा के संरक्षक और उधारक थे यह कवियों के आश्रेदाता थे अतहां महा कवि कालिदास भी इनी के आश्रे में रहे होंगे अतहां महा कवि कालिदास का आश्रेदाता भी यही रहे होंगे यही रहे होंगे। महाकर्व कालिदास ने इतने ही आप पाड़े नी प्रयोक किये इससे ग्यात होता है कि महाकर्व कालिदास उस समय हुए थे जब पाड़े नी व्याकरण पूर्टया प्रतिष्टित नहीं हुए था। कालिदास की शैली से ग्यात होता है कि उनके समय में संस्कृत भोलचाल की भाषा थी। पतंजली एक सो पचास इसा पूर्व के समय में संस्कृत भोलचाल की भाषा थी। यह महाभास से के सूत्र और व्याकरण के साश्तराथ से सिद्ध है। महा करकाइदास का समय उनके समीव होना चाहिए। प्रयार के समीव भीटा ग्राम में एक मुद्रा प्राप्त हुई है। इसका समय इशा से पूर पर्थमशताप्धी माना जाता है। इस मुद्रह पर ब्रक्षों को सीचती हुई दो कन्याएं तथा एक म्रग का पीछा करते हुए एक राजा का चित्र अंकित किया गया है। विद्वानों का यह निश्चित मत है कि यह चित्र महा कव काईदास के सुपसिद्य नाटक अभिज्ञान शाकुंतल के प्रथम अंकका है। इसलिए यह माना जाता है कि यह नाटक इसमें प्रथम शती इशापूर्व से पूर्व अवश्य लिखा गया होगा। इसमें विच्णा के आधार पर महा कव काईदास की इस्थित्काल पतम शताभी इशापूर्व की प्रमारित माना जाता है। महा कव काईदास की शैली। कविता पकामिनी कांद काईदास की शैली में कहीं उप्माओ का ललित् तो कहीं अर्थांतर न्यास का अर्थ गांभीर। कहीं प्रेक्षाओं की उची उड़ान है तो कहीं प्रांजल पदा वली किसु कुमारता कहीं प्रशाद है तो कहीं माधुर्यगुन है तो कहीं कला प्रधान है तो कहीं कलपना प्रधान है प्रकृत के साथ ताधात में कि अनभूती उनके कावे गोरों को अधिक समुन्नत करत भाषा महाकव काईदाश की भाषा की प्रमुक्विश्यस्ता है कि वो सदा रसा अनुपूल होती है उनकी भाषा सरस सरल और मनोरग है लंबे समासों का प्राया अबाव है काईदाश का ये शब्द लागो उनकी कालात्मक अभिरुचिका भावा भी व्यक्ति कालिदास ललित भाव के कवी है उनके काव्यों में कल्पना की उची उनान मनों भाव की मालमी का भ्यक्ति और भाव सांदर का पगपग पर पर लक्षित होता है रस महा कवी कालिदास रस श्रंगार रस के कवी हैं वे संभोग विप्रलंब दोनों प्रकार के श्रंगार के वर्णन में सिद्ध हस्त हैं करून रस के भी कर्थिपय वर्णन अत्यदिक मारविक बन पड़े हैं वी रस के प्रसंग यद्धपी कम हैं फिर भी उनमें काईदास की योगता किसी प्रकार कम नहीं है अन्य रसों के वर्णन में भी वर्णन अत्यलप हैं गुणा रीति महा करकाल दास रस सिद्ध कभी हैं उनकी लोग प्रीता का प्रधान कारण उनके प्रसाद पून लालित युक्त और परिस्कत शैली हैं उनके सभी ग्रंत वैदर्भी रीति में लिखे गए हैं मदू शब्द ललित रचना समासों का सरोता भाव है यह चोटे समास पदों का होना यहीं वर्णन भी विशेष्टा यहीं वर्णन भी रीति हैं प्रसाद मादृ और ओज इन तीनों गुणों का समावश है अलंकार महा करकाल दास के कावे में अलंकार विधान अनायास सिद पद पद पर अनुप्रास उप्मा रूपक दीपक अर्थांतर न्यास और उप्रेक्षाओं के दर्शन पर लक्षित होते हैं यह दर्शन होते हैं यद्दप यमक, अतिशयोक्ति, दीपक, व्यतिरेक, प्रस्तिवुत्मा, श्लेश, दिश्टान्त, व्योधाभाश, आज यलंकारों के विस्मुदा प्रयोग मिलते हैं, उपमा कालिदास का त्यंत प्रियलंकार है, उनकी उपाएं असाधारण और मनोरब होती है, उनकी नंदिनी गाएं राजा दिलीप और राजा सुदक्ष्णा के बीच वैसे ही सोभा पा रही हैं, जैसे दिन और रात के मद्दे होने वाली रक्तवर्ण संध्या, आवा किरन बाल लता, प्रसुनेर, आचार, लजार, यो पोर कन्या, दिलीप के ऊपर बाल लताओं के ने मंगलार्थ धान के लाओं की वर्षा करती हैं, अर्थांतर न्यास में कभी का वेहवारिक ज्यान उज्च रूप से प्रकट हुआ है, उनके अर्थांतर न्यास सुभाशत रूप में परलक्षत प्रजलित हैं, कहां भी जया है कि अर्थांतरस विन्या से काली दासों विश जीवता और स्वाभाविता कला में कल्पना का संयोग और सरल भासा में भावों की अभिवेक्ति आधि गुण काईदास के वर्णन वर्णनों की विशिस्ता है सांधिकाल में सूर्यास्त का बहुती सुन्दर वर्णन मिलता है संचार पूतानी दिगंतरानी कत्वा दिनांते निले आयगंतुम प्रचक्रमे पल्लव रागताम्रा प्रभा प्रतंगस्त मनिष्च देनुहूं चंद योजरा चंदों के प्रयोग में भी यत्यंत कुशल है वे भावान कूल चंदों का प्रयोग करते हैं करुन भावों को वेक्त करने के लिए मन्दा क्रांता चंद का प्रयोग पता गहनेवं गंबीर भावों को वेक्त करने के लिए शारदूल विक्रीडिताम चंद का प्रयोग किया है रगवश और कुमार संभव के विशेश से तो ज्यात होता है कि महा कईदास को छोटे चंद अधिक प्रीदे बड़े चंदों का परयोक सरगांत्य में किया गया है छोटे चंदों में अनुस्टुक चंद सबसे प्री है कायदास की सर्वतों मुखी प्रतिवां उनके विश्व साहित्य में असाधारण इस्तान प्रदान करती है उन्होंने महाकावे, गीतिकावे और नाट रचना सभी में अपने प्रखरप्रतिभाग का समान परिचे दिया है बच्चों ये महाकल कालडास के विशान संपून उनका जीवन परिचे, उनकी रचना, भाषा शैली और वर्णन बैचित्रगे विशान आज आप लोगों ने पढ़ा, सब सवापत होता है, धन्यवाद